सबी को जाएं दोस्तों आप सबी का हारदिक स्वगत है हमारे । यूटीब चैनल पे लिए एक जबरदस वीडियो लेके आए हैं जिसमें आपको काफी कुछ जानने को मिलेगा तो इस वीडियो को अन तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैल का बटन जुरूर प्रेस कर दें ताकि हम आपके लिए इसी इंट्रेस्टिंग और इंफॉमेटिव वीडियो लाते रहें और इस वीडियो का ओरिजिन लिंक आपको डिस्क्रिप लेकिन ठीक रहा एंड मुझे ऐसा लगता है कि बहुत जरूरत है कि लोगों को पता लगे कि वो इनफैलियोबल नहीं है लोगों को ये पता लगे कि वो इस दुनिया से सबको जाना है एक दिन तो अब देखिए ये वबा ऐसी आई ये परेशानी ऐसी आई कि बड़े जो स आणिया इजाद भी हुआ एमेरिका में में यू-के में रॉस्या में इंडिया में भी अगले मेहने से बहुल हुआ है कि बड़ा इंटरेस्टिं जा रहा बिलकुल और यू-एस एलेक्शिंस में है वह हमने बहुत सारी चीजें देखी जो एक्सपेक्ट नहीं की जा रही थी और जैसे के डोनल्ड ट्राम्प का था के वो वहां पे हार गए और इस तरह से लेकिन आपको क्या लग रहा है के नए साल में क्या चैलिंजिस है इंडिया पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान को किस चीज के उपर जादा आप समझते हैं के फोकस रखना चाहिए और बिलकुल इंडिया में भी कोई ना कोई कमी होगी ऐसा नहीं है कि आप अगर भारत की तरफ से बात कर रहे हैं तो आप कहेंगे कि हर चीज परफेक्ट चल रह हैं सब गोई यह एडिया इमोशनल पीपल और जगले भी चल रहे एं अची बातें भी चल रही हैं तो बहुत बड़ा इंडिया में चलता रहता है जानता पाकिस्तान है मैं तो अक्सर जो पाकिस्तानी दोस्त मैं चीज़ा रहा था बीस साल तक सब कुछ बंद करो यह है ब खुद्मुक्तारी जिसको कहते हैं जो पाकिस्तानी बात करते हैं खुद्मुक्तारी की आर्जू जी मुझे लगता है कि सबसे बड़ी जो सोवरेनिटी होती है एकनोमिक सोवरेनिटी होती है लेकिए जो जो किसी मुल्क के असरी थाकते हैं या फिर कोई भी कोई मुल्क की ज पहाली में देखिए जिस तरीके से पाकिस्तान में हुआ, जैसे साओधी एरफ के साथ आपके कशीदगी चली, और आगे चलके ठीक हो जाएगी, तो ऊपर नीचे चलता रहता है, there is nothing permanent, आज खराब है कल अच्छी हो जाएगी, लेकिन जिस तरीके से साओधी एरफ के साथ रह तो सबका एक देखने का एक तरीका होता है, एक नजरिया होता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर पाकिस्तान, मैं तो वही बात मैंने दुबारा बोल रहा हूं, छोटा मूँ बड़ी बात, मुझे बोलनी नहीं चाहिए, तो मैं क्या बोलनूं मुलक के लिए, लेकिन अ साथियरेविया, ना अधरवेजान, ना कुछ, ना कुछ, ना कश्मीर, ना इवन कश्मीर, सब को छोड़ो आप, वीस साल के लिए, ओनली फोकॉस होने, तो तब उससे क्या होगा, आर्जु जी, कि जब आप सिर्फ और सिर्फ एकॉनोमी पर फोकॉस करेंगे ना, तब शा पाकिस्तानी CSF दान तो समझते हैं, अपनी परसनल कैपस्ती में समझते हैं कि पैसे को सलाँ करते हैं, लेकिन जो आपके तरह ना, लार्जर इशु और इस तिंग, एकॉनोमिकली स्ट्रॉंग जो कंट्री होगी, आज की तारिक में आपके पास न्यूक्लियर वेपन है, प कर आप ये पूचा हैं कि आज क्रेडिबिल्टी किस की है, दुनिया किसको सलाम करती है, किसको पूछती है, आपके अटम बॉंग को नहीं करती है, वो सिंगापूर के पैसे को सलाम करती है, तो ये ये दुनिया की फित्रत है, दूसरी चाहिए आप में पूचा कि इंडिया को क्या करना चाहिए मुझे लगता है इंडिया को भी एकॉनमी पर जादा फोकस करना चाहिए हमारा हो रहा है लेकिन मैं चाहता हूं कि और जबददस्ट फोकस करें इंडिया और मेरा बड़ा मन है कि दो हजार है हम लोग बजट में सिग्निफिकंट पैसा डालें रिसर्च औ डेवलोपमेंट में साइंस और इंजिनिरिंग की फीड में हम लोग पैसा डालें क्योंकि और अलरी हमारे पास human resources वार्द आ इंडिया में है थोड़ा सा मुझे लगता है कि साइंस और टेक्नोलजी म हम लोग जादा फोकस करें जादा हम लोग यू नो उसको सामने लेकर रहा है पैसा डालें रिसर्च और डेवलोपमेंट में जी बिलकुल चीक लेकिन मेजर सब एक चीज़ मेरे पास बलके लिखके भी रखा है कि इस्तंबूल तहरान इसलामबाद एक कार्गो ट्रेन एक् ट्रेस में शामील होता तो उसके लिए भी भी भेटर होता लेक्राइब सब्सक्राइब कि अबरग्ध की से बाता है कि हमारे लिए किस तरीके से बाता है कि लेकिन मेजर साइब जो तर्के का अगर देखा जै तर्की का भी मैंने लिखा रखा है कि यह जो उनके है फो सिक संडेडेगं फॉर्टीन बिलियन डालर के उनके एसिट्स निभी टुथ रहता rank आ रहे और साओधी अरब का है, जिसको आप लोग बहुत मानते हैं कि जी हम Sथाओधी अरब से पैसे लेते हैं अग़ो आप कैसे हैं टर्की के पास पैसे नहीं है वो से शरिफ एक ही नमबर आगे हैं और उनके पास सिकस एटी billion dollars हैं तो आप ये बात कैसे कह सकते हैं कि तर्की के पास पैसे नहीं है और टर्की कोई project नहीं कर सकता या पाकिस्तान की मदद नहीं कर सकता है हम यह नहीं कह रहें तर्की के बड़ की आपको पैसे नहीं देगा Merti आपको Erdogal Gazi दे देगा के अले फफलयला की कहनियान सना लेगा पाकिस्तान को क्या चाहिए पाकिस्तान को चाहिए पैसा पाकिस्तान को चाहिए फणिंग इसलिए पाकिस्तान की यही bardzo罂 पिर है उननल लोग टिवी चैनल नहीं बना सकते ओना। न आपने पीश spindle किया बनाएंगे। उसमें पाकिस्तान कितना पैसे लगा एक यह बता हैं पाकिस्तान तो किलिवे लैगा है यह तो ऩृ पड़ करनी पड़ेगी अगर ठीक नहीं वहीं तो बड़ी पाकिस्तानी मीडिया में डिवेट चल रही थे मैंने देखिए आपका जो रिल्वे मिनिस्टर हो बंद करने पड़ेगी तो आप लोग देखिए मैं यह कह रहा हूं कि सबसे पहले ना अपने अंदर से स्ट्रॉंग करिए आपकी अगर लाहौर से इसलामावा ट्रेन भी चलती उसको आपकी फिकर नहीं आपको यह है कि हमारी यहां से तुर्की तक ट्रेन चले क्यों चले वही आप पहले अंदर की ट्रेन चलती है फिर हम बाहर की चलाएंगे पहले आप पाकिस्तानी कौम है ना आप आर्जु जी देखिये दो चीजे हैं हर समय जो फॉरेंड रिलेशन्स होते हैं अर्जु जी तो हम एक चीज देखनी पड़ती है कि यह जो दूसरा मुल्क है वो हमसे चाहता क्या है चाहता क्या है इसमें कोई यारी दोस्ती कि आप भी मुसल्मान हैं हम भी मुसल्म यह सब बिकार की बा पाकिस्तान को बेकार तो नहीं कह सकते ना कहीं न कहीं तो काम आ रहा होगा तूच ज़रूर आ रहा होगा मैं मना नहीं कर रहा है पाकिस्तान बनाता क्या है जो तुर्की को चाहिए है मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे मैं यह नहीं के रहा है पाकिस्तान बेकार है मैं ज labor का मुल्ख अच्छा मूल्ख अच्छा देर्श है तगड़ा लोग है आप मैं आप तो सिर्फिय यह उस्मी चाहिए जो तुर्की कोُच्ही जो इरान कोची है जो इरान कहें कि जी अगर पाकिस्तान से अपने ये ने लिया तो हम खतमी हो जाएंगे आप एक इस बता है पाकिस्तानी गुस्ता होते करते हैं जी फुटबॉल बनाते हैं वर्ल्ड कप में जो फुटबॉल है पाकिस्तानी ने मुझे फेस्बॉक पर बड़ा लंबा मेसेज दे अब एक बान बताईए आपनेस फ्रनाली और मेरिका के साथ थे पा किस्थन का भला हो गया जब साथ तब पाकिस्तन का भ болiad बहुत्राइब हो गया जो अब आप तुर्की के साथ और इसके साथ जा रहे हैं इरान के साथ बोलेंगे जी हमारा बला हो जाएगा बला किसका होता है अगर पाकिस्तान वहां को ठ्रेड करें तो कहेगा ठीक है तुर्की कहेगा ठीक है हम यह दस चीज़ां बनाते हैं हम दस चीज़ां आपक को लाने पड़ेंगे जो पर यूनिट मनमर्जी की विक्ती है पाकिसतान में बिजली की जी इतने रूपए पर यूनिट बेज दी वो रोकना पड़ेगा आपको अपने बिजनेस्मन को सपोर्ट करना पड़ेगा आज़ू जी आपका जो जो आपका हैंडलूम बना अजो मजबूत बन जाएंगे न फिर आपको ब्लॉक बनानी जरूत नहीं होगी फिर तुर्किय आपके幫 स्चार आयेगा और यह जो प्लॉक की बात करते कि यह लोग ब्लॉक बनने जारे और यह आजे हैंए यह सिर्फ कि रहा हूँ, आप ये सब ना ये जो पाकिसतानी ये जो हम शाहीन हैं हैं होगी आम लोगों की तब जाके जब एकॉनोमी में स्टेबिलिटी आएगी और आपका एक्सपोर्ट बढ़ेगा फिर आप जाके फिर जब ये सब हो जाएगा ना फिर अमेरिका आप यॉरोप से बात करेंगे तुर्की वुर्की यह जो अपने आपको ना वुड़ भी यॉर एशिया का यह है यह सब यह नकली यॉरोपियन है तुर्की वाले फिर आपको नकली से बात नहीं करने की ज़रूत पड़ेगी फिर आप इकुल टम्स पर बात करेंगे लोगों से आप साओधी अरेवे से बोलेंगे हाँ ठीक है तुमारे पास तेल है ना हम पैसा देके खर आपको ना ब्लांग बनाने की ज़रूत नहीं पड़ेगी लेकिन मेजर सब ये जो हम लोग नुक्रियर एसेट्स बनाते जा रहे हैं सारी दुनिया में बलके सिर्फ इंडिया और पाकिस्तान नहीं क्या ये को सिक्योरिटी देता है और हमारी तैसी कंट्री में सारा पैसा उसमें लग जाता है अगर हम लोग थोड़ा सा एक दूसरे के साथ बेतर तरीके से रहें तो और ये चीज़ों के उपर पैसे इंवेस्ट ना करने पड़ें आपको नहीं लगता है क्योंकि आपकी कंट्री में भी जो आम आदमी उसकी वही आलत है जो हमारे हैं वो भी आसकती है क्या ये सिक्योरिटी देते हैं ये हतियार और ये रूकलियर बॉंब क्या हम चला सकते हैं मेरा नहीं कहल के चलाने की हिम्मत है किसी में आर्ची दो चीज़ें ये बात सही है कि हिंदोस्तान में लोग भूके सोते हैं सड़क पे सोते हैं फ्लाइवर के नीचे सोत है हमारा वन परसेंट हर साल पॉवर्टी लाइन से उपर उठता है हमें अपनी ग्रोथ मानेज करनी अगर हमारी एट या नाइन तच कर जाती है जो हम कोशिश कर रहे है नाइन तच कर जाती है और जैसा कि मोदी जी ने बोला हम फाइफ ट्रिलिंड की एकॉनमी बन जाते है हमारी सरकार उसके उपर काम कर रही है क्या perfect काम नहीं कर रहीं और मैहनत करनी पड़ेगी सरकार को लेकिन सरकार हमारी आज की सरकार है लगी वह इस चीज पर लेकिन आर्चु छी यह चीज है कि पाकिस्तान में ऐसा नहीं हो रहा है पाकिस्तान में और लोग गरीब बते जा रहे हैं अभी इम्रान खान साप का बयान आया ना कि 2.5 साल तक मुझे पता ही नी लगा कि करना क्या आ औह पर, curtis नो 2.5 साल मुझे सीखते सीखते चले गए तो वो तो कह रहे थे कि मैं सब सीखा सिखाया है हूँ, मैं आते ही सब की बेंड बजा दूँँगा, तो फिर वो रहा हूँ, तो वो चीज़ है कि जब हुकूमत में आते हैं, तो सर्प्राइज़ आते हैं, दूसरी चीज़ जहां तक आपने Atomic Energy की बात करी या आपने Atom Bombs की बात करी, देखे हमारे साथ वो अफोर्डबिल्टी का मामला नहीं है, इंडिया इस सीन मैं बता रहा हूँ, उसमें फरक क्या है, एक तो हमारे ले ज़्यादा कोई बजट बजट का प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि economy is doing okay, और we have enough money, हम अपना Atomic Program manage कर लें, ठीक है, पाकिस्तान ने अपना Atomic Program इसले बनाया है, क्योंकि इंडिया ने बना लिया था, तो आपने बुला कि इंडिया है, तो हम भी ची है, अब यह जब बात हो गई ना, कि हमारा Nuclear Program जो वर्ल लेवल पे है, पाकिस्तानी मीडिया कुछ भी बुले आर्जू जी, इंडिया का जो नुक्लियर प्र पाकिस्तानी नुक्लिय बॉम, प्लस विकी लीक्स में भी आया है कि पाकिस्तान ने नौर्थ कोरिया को पता नहीं किसको किसको बॉम की टेक्नोलजी दी, जो नहीं देनी चाहिए तो दोनों मुलकों को कंपेर करना आर्जू जी ठीक नहीं होगा, क्योंकि हमारा मामला, इं नहीं हैं वहां तरभ में इस roku में देनी नौर्थ एक रॉम कर ऊंसे लिए यहांतों कि इंडिया जो 21 सदी में जा रहा है जो स्पेस पेसर्च की बात कर रहा है, एक इंडियन है जो फ्लाइवर के नीचे सो रहा है जायद रात को खाना न 175 में यह ए लेकिन यह भी है कि इस रो जो है हमारा राइट नेटो वो जो इनका क्या नाम कहते हैं इनका जो नासा है अमेरिकन्स का नासा वाले आके हम से सीखना चाहते हैं कि वहीं आप सौसा इक साथ कैसे वेज सकते हैं आपने सस्टे में तना एफिशन्ट स्पेस प्रोग्राम कैसे ब लेकिन गडिवी पर नजर है और चीजे हो रही है और मतलब ये ठीक ठीक अच्छाई की तरफ जाए मामा लेकिन आपको लगता है कि यह यह जो नियुक्लियर एसेट्स हैं यह कोई सिक्यूरिटी देते हैं आपको या पाकिस्तान को बिलकुल पाकिस्तान को मुझे नहीं प को खुरकर में जो सब्सक्राइब करने यह वास दो है कि अगर और देखीए सुनिया वह कर के लिए मार रा गहार गेश्ट एक सो थीज करोड का मुलक है थीक है कि एक न किद्रें हमारा क्रलेगा लद्दक पर वह बैठे हैं भी बैठे हैं पचास साल तक बेठे रहेंगे अम इंडिया इस अराइड ऑन दो वर्ल्डेश हिंदुस्तानियों ने राइड जो यह सेलेक्ट क्यूंस यह जो आपके पी फाइव जिसको कहते हैं यूनाइटे नेशन सेक्रूरिटी कांसिल के जो पांच मेंबर हैं जो इन्होंने एक्स्क्लूजिव क्लब बना रखा था इसमें सिर्फ यह लोग होंगे पांच उस क्लब में हम लोग घुज गए हैं हमने पैर मारा और हमने दर्वाजा तोड़ दिया अब हम घुज गए हैं अब दुनिया को पता है अमेरिका यह बात कुबूल करता चाइना भी कबूल करता वो डिरेक्ली बोलना नहीं चाहता विक हमारा कॉंपटेटर ए डिरेक्ट लेकिन यू कैनोट सर्वाइब बड़ इंडिया इस विए सिंप्ली तू स्क्रॉंग विए सिंप्ली तू पार्फुल विए ग्रोइं तू फास्ट और दुनिया का जो आप देखिए हर जगे पावर स्ट्रुक्चर में इंडियंस हैं इतने हिंदो मैं तो जो हिंदुस्तानी माबाप हैं राइड मैं उंको सलूट करता हूँ, उनको सलाम पेश करता हूँ, हेंदुस्तानी माबाप ओब amosize इसी थे मैं जानता हूँ जिन्नों ने एक रोटी कम खई अपने B 네 ऑँ उन्होंने अपने लिए कपड़े नहीं खरीदे अपने बच्चों के लिए किताबें खरीदी और आज हिंदुस्तानी सिलिकॉन वैली पर राज कर रहे हैं इस आप बोलें कि साथ यह बड़े अमीर थे और उनके घर में गाड़ियां थी नौकर जांकर थे यह बड़े आम से हिंदुस्तानी हैं छोटी छोटी गलियों में रहने वाले जिनके बच्चे आज सिलिकॉन वैली पर राज कर रहे हैं आप फेस्बुक से लेकर ट्विटर से लेकर एपल, माइक्रोसोफ्ट, गूगल कहीं पर विजाईए आपको हिंदुस्तानी मिलेंगे यह हमारा एक वर्क एथिक है यह हमारा कल्चर है और वो लोग महां पर जाएंगे ना उनका एक्सेंट हो गया होगा ठीक है लेकिन दिवाली के दिन वो भी कुरता पैजामा प इसरा प्राइब दे रहा है यह बात उन्होंने क्यों क्या और दूसरा उन्होंने यह भी कह के हम जब तक नहीं बानेंगे जब तक फलस्तीन के लिए कुछ नहों जाए कोई बताब अच्छी बात ना सेट करने लोग देखे सुनिया किसी को इंट्रेस नहीं है पाकिस्तान म किसे बोला को हम पे प्रेशियर बटाओ पोटते हैं किसने बोला किसने वह इसे प्रेश्यर को बाताओ एक बार तो बोल यह फाल तूने जुट इस्राइल की टेक्नोलोजी दुनिया के सबसे आगया है, फर्स्ट वर्ल्ल कंट्री है, ओनली डिमोक्रिसी इन दे मिड्ल इस्ट है, और पाकिस्तान की ऊपर साब बड़ा प्रेशा टल रहे हैं कि हमें रेक्नाइज कर दो वरना हम तो कहीं मूद दखाने के लाइक नहीं आप आप सोचें नार्जु जी इम्रान खान पता निए क्यों ऐसी बातें करते मुझे समझ में यहाता, वजीर आजा में मुल्क के थोड़ी सी, मैं यह कह रहा हूँ थोड़ी सी, ना कि संजीदा बाते करें थोड़ी सी, थोड़ी सी, सीरियस टाइप की बाते करें, सब आप उस समय ब्रिगेडियर था या मेजे जनरल था, वो किंग हुसेन थे जॉर्ड़न के, उनके अंडर के पाकिस्तानी फॉज में फिलिस्तिनियों को मारा है, आज पाकिस्तान उनी फिलिस्तिनियों के लिए रो रहा है कि हमें आपके हुकूप के लिए आम इस्राइल को र मरवाई हैं किसी प्लिस्तिनियों की हजारों फिलिस्तिनियों की लास UAE हो, Saudi Arab हो, Koyet हो, यह किस सरह से बेख रहे हैं पाकिसान को? आरजू जी किसी को दो रुपय का इंट्रेस नहीं है मैं आपको बतारहा हूँ किसी को दो रुपय का किसी को चवणनी का इंट्रेस नहीं है चवणनी समझती है 25 बाष्टे को बोलते हैं किसी को चवणनी का इंट्रेस नहीं है लोग अपने मामलों में अपने मामलों में अपने मामलों में लोग सब परिशान है सब को अपने घर चलाने हैं पाकिस्तान कहता है मुसलिम कंट्रीस मुझे तो आज तक यह समझ में या था कि मुसलिम कंट्रीस क्या होती है आपने कभी सुना, Christian countries ने decide करा, Buddhist countries ने हैं, Thailand is a Buddhist country, Burma is a Buddhist country, Japan is very largely Buddhist, आपने कभी सुना है कि Buddhist countries ने decide करा, Christian countries ने decide करा, Hindu है दो तीन ही मुल्क हैं, और हमारी वैसी फितरत भी नहीं है, तो यह सब मैं कि Muslim countries इन सब से दिमाग से निकाली है, there are only two kinds of countries, rich countries and poor countries, गरीम मुल्क होते हैं और अमीर मुल्क हैं, और वो दो अमीर मुल्क हैं, एक इसाई हो, एक यहूदी हो, या फिर एक मुसल्मान हो, आज की तारिक में आप भी मुसल्मान मुल्क हैं, साओधियरी मुसल्मान मुल्क हैं, और यहूदी तो आपका दुश्मन है, अब आप साथ दिर्फ को कुछ नहीं चाहिए आप से, आपके पास है नहीं कुछ साथियर्फ को देदे, साथियर्फ के पाइसा है, वो टेक्नोलीजी चाहता इस्राइल के बास अजय का देखिया है, आज मैं आपको वाज़त तौर पर बताता हूं आपकी शो पर, इंडिया में एक इसमें आपके साइंटिस्स हैं, इसमें आपके डॉक्टर्स हैं, इसमें आपके स्ट्राइजिक फिंकर्स हैं इंडिया में, मैं हमकी साथ बैठा कल पर सो ही बैठा था हूं के साथ हैं, दे टोल मी कि गौरव, I think it's a very good idea if Pakistan keeps up with this Kashmir obsession, हारी तो कुछ फॉज वहां पर अठकी है, ठीक है, और हमारे मुलक का इससा है, तो हमें कोई फरह भी परता, पूरे पाकिस्तान की मैशत, पाकिस्तान की future, आपने कश्मीर पे डाउं पे लगा दिया बहतर साथ हैं, और जो पाकिस्तान की जो तरकी नहीं हो पा रही है, वो ठीक है कि आपके सियासत दन करफ्ट भी है हैं, नाहल भी हैं, सब कुछ हो सकता है, लेकिन बहुत बड़ा इसमें आरजू जी जो मामला है आज की तारिक में, वो कश्मीर का है, इतने ऑपसेस्ट हो गए हैं पाकिस्तानी की एक दिन कश्मीर, देखो, आम आद भी बोल रहा है, वो गोस्त खरीदने जा रहा है, सबज होने तो, अब आप एक बात बताईए, अगर तुर्की, मैं आप से पूछता हूँ जोजे, चलिए तुर्की, इरान और पाकिस्तान का एक ब्लॉक बन जाए, और ये बोल दे, कि हाँ, भारत को कश्मीर में, भारत को कश्मीर के बारे में कुछ करना चाहिए, जुएन रेज क्या होगा? ठीक है? हम लोग वही करेंगे, जो हमें, मलेशा के साथा हमने. मलेशा में महातिर बहुत बोल रहा था न, बहुत चल रहा था, हमने पामोल कर दिए, महातिर निकल गया, दूसरा आ गया, घुटनों पर आ गया, मलेशा. हम सिरफ यह बोलेंगे कि कल से, तुर्क जो लेकिन मेजर साब आप बेशक पाकिस्तान की बात तुर्की को अगर पैसा चाहिए हमारा तो तुर्की को बोलना पड़ेगा हिंदुस्तान जिन्दाबाद वरना तुर्की को एक रुपए नहीं मिलेगा अगर नहीं जिए पैसा तो बोलते हो कश्मीर एक रिप्लिक पे और दूसरे चानल्स पे तो जो कश्मीर से आये होते हैं वह खुश नहीं नाराज है वह अभी उलेक्शन से खुश नहीं है कम असकम उन लोगों का तो ख्याल करना चाहिए ना थी के पाकिस्तान को आप सही कह रहे हैं ना साइट पर हो जाए लेकिन जो लोग वहां पर मैंने खुद देखी हैं डिबेट्स किसी ने बताया नहीं है मैं देखती हूं डिबेट्स तो यह और बात है आपकी आज कल नहीं ह तो हम लोग बड़ा मिस कर रहे हैं लेकिन यह के जो डिबेट्स हो रही है उसमें जब कश्मीरी आते हैं आप कर सकते हैं वो काफी नाराज है कि वो जो थानक प्र हैं पहली भार तो था ठांक यूव आप तुर्की यरै यह सब international affairs पेड़कर कश्मीर में ऊना किक का धक है कि यह जितने हैं जो नाराज है न हिंदुस्तान से टीवी पे रैट मैं आपको इंसा आफ मिलवाऊंगा आप हिंदुस्तान आई है मैं और ज्यादा कुछ नहीं बोलूँगा मैं आपको आफ देखिए सब सब की रेडियां हैं सब की दुकाने हैं सब की पॉब्लिक पॉजिशन है रैट जो लोग नहीं होरियत पसंथे 370 के बाद वो किसी और फार्टी की बात करने लगे मैं क्या है क्या बोलते हैं आफ लोग बोलते ना कट्र नियों करने है कि अगुसरी चीज़ यह जोसे रिदिया में आइंगी मैं आपके परस्नली भी बही बोलुगा और मैं आप से कश्मीर भी बोलता हूं कि गॉरावड रिया की कथनी और करने यहानी गौरावारिया की कॉल ओफेल में आपको फरक नहीं देखेगा पर काफी लोग जो टीवी पर आते हैं उनके call of hell में फ़र्क है दूसरी चीज़ यह जो recent election से खुश नहीं है है ना अगर खुश नहीं है तो इतना turn out कैसे हुआ है इतने लोगों ने election लड़ा क्यों अगर गश्वीर में हो विःष्टान में पंजाब में हो या साओध इंडिया में पूरे मैं यह नहीं है खुश तो ना रहे हैं हम इनको खुश करने के लिए अंक वाली कोऊं कि खुश हो जाएं अगर खुछ लिए तो भागे यहां से, वह कोई लिए देन नहीं है, पर यह अच्छे लोग हैं, यह जो आते हैं ना पैनलिस्ट, इस अर गुड़ पीड, यह दिल के अच्छे लोग हैं, यह दिल के अच्छे लोग हैं, आप समझ रही मैं क्या कहरा हूं, यह चॉंसी होती है लेकिन वह काफी नाराध विए ला श्यन गिध्षार मेंग दिखाता हैं, अनली है, आउ क्वाज बताया कोई उच्छे की इंज आज रहते हैं। जई आराध रहते हैं नौ बझे से राधी ऐसे से बारे पाइप बच्छी के लिएसे हैं, पाकिस्तान के रहते हैं एक से तो वोती हैं और आप हमारे मिनिस्टर्स को भी नहीं छोड़ते हैं अभी शेख रेशी साब के बारे में आपने एक वीडियो भी बनाई थी और आपको नहीं लगता कि वो उनका एक बिल्कुली पर्सनल लाइफ है उनकी और उसमें वो जो मर्जी करें आप इस तरह से उनको बच जो भी होता रहा सब आप जानते हैं लेकिन आप वो दुबारा से उसको कहा गया है कि जी इसकी तामीर हो और इसे बनाया जाए तो उसके ओपर कोई अच्छी ट्वीट भी आ सकती थी मेजर साब की अगर हम सोचें तो तारीफी भी हो सकता है कि चले बना रहें दुबारा न आप से मेरा मतलब जिन लोगों ने भी तोड़ा पाकिस्तानियों ने जब वो तोड़ा हमें उसका सबूत तो मिल गया कि टूटा है लेकिन बनने का सबूत नहीं मिला जिस दिन हम आखों के सामने देख लेंगे बन रहा है सबूत लेंगे इस सलाम पेश करेंगे और हम कहें आप लोग मत बनवाईए पाकिस्तानियों को बोल रहा हूं आप इसले मत बनवाईए क्योंकि वहां पे कुछ हिंदू है और उनको सजदा करना है यह आपका कल्चरल पास्ट है इस खिते में जो भी रहते थे पहले हिंदू थे तीन चार पांच जेनरेशन पहले यह सब हिं है रंधावा है रखोर हैं गुजर हैं राजपूत हैं जाट हैं यह कौन है यह तो हिंदू है ना और पाकिस्तान में बरे बड़े हैं पाकिस्तानी वो टीवी पर आते हैं वो कौन बोलते हैं कि मैं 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 गुजर शेर हूं हूँ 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 जहांगे बिना वीजा के पकिस्तान से गोसेंगे वरा एंदर और फार्ण ग्मूजर है क्म्यूनिटी था हिंदू है तो आपको कश्मीर में जाएंगे तो आपको Muslim गुजर भी मिलेंगे लेकिन जो Community गुजर Community यह dat is basically हिंदू उनका मूल हिंदू पी जो कश्मीरी है कि कश्मीरी घुजर नहीं पो कश्मीरी गुजर कर रहे हैं आप सिर्फ इसलिए मत करिए कि वहां पे हिंदू आके अपनी पूजा करेगा वो तो करेगा ही पूजा अगर उसका मंदिर होगा तो आप इसलिए कि आपके जो पूरवच थे वो हिंदू थे इट इसने अखनोलिजमेंट आफ यॉर पास्ट आपका जो अतीत है आपका जो पास्ट है आपकी जो तारीख है वह हिंदू है हडपा मोंज़ारो इंडस वाली सिविलाजेशन तक्षिया की उनिवरस्टी है जो नालंदा है इंडिया में यह इंडिया का एक हंड़िट के ऐनों तने प्रे के पूरे साह। भी इर्भ में नहीं है वो ठीक है वो पाकिस्तानिये मजिशं को पूछ नहीं सकता ठीक है वह पहें आपको रेशी नहीं मिलेंगे सारे के रोई में ठीक है कुरेशी तो कहते ने ट्रैइब और चैड़ थैस थिरा हिए सब कॉइशन तै आपने पूजा की पडदती बदली है. आपने पूजा की शहली अपने इबादत करने का तरीका बदला है आपने अपने अपनी संस्कृति नहीं बदली है तो गल्थ चीज नहीं बदलने चीए. So, that is it. बिल्कुल सही और आपकी बात से मैं एक चीज और मेजर साब पूछना चाहूंगी कि पहले जब वजब अंग्रेजों की हुकुमत थी काफी साल आप पुराने जमाने की बात कर रही हूं तो उस वक्त उन्हों ने जो बिल्डिंग्स बनाई थी जो कंस्ट्रक्शन थी बड़ वहां पर भी पाकिस्तान की तरह सब बिल्डिंग्स को दुबारा से जो है रिकंस्ट्रक्श कर दिया तोड़ दिया है और कुछ ने डिजाइन बना दिये या पुरानी बिल्डिंग्स अभी भी हैं अंग्रेजों के टाइम की बहुत बिल्डिंग्स है हमारी हमारा अंग्रेजों ने बनाई जरूर थी लेकिन पैसे हमारे लगे थे अंग्रेज तो इंग्लेंड से पैसे नहीं लेकर आए पाउंड कि हम यह वाइसराय का घर बनाएंगे बाद में इसको आप राश्वादी आप गैले ना जब हम चले जाएंगे तो पैसे तो हमने दिये थे जाता हूं वह सी साब के बाई जब कहते हैं न हम जायेंगे तो ताज महल ले जाएंगे अट्सर दम्डी दे थे और ताज महल ने नहीं बन बनवाया लाइव शाजान ने सरफ भूम दिया था पैसे मेरे पूर वजों ने दिये थे जो उस समय इस मुल्क में 95 98 परषिन कि हमारे पैसों से बने हैं सबसे बड़ी बात यह है कि आप हज एक बात दखिए आगर यह मैं गर पे हूँ और यह घर किसी आर्किटेक्ट ने डिजाइन कर रहे गर पास कौन सा विजनिस था जो बड़ा अमीर था भाई लोगों से टैक्स लेता था करवसूलता था लगान लेता था तब ही तो शाहिक हजाने बरते थे वो लोग कौन थे जिन से टैक्स लेता था वो तो 95-98 परसंट हिंदू थे 90 परसंट ही लगा लिजे हिंदू थे तो जारत दर हिंदूओं ने पैसा दिया तब जाके ताजमेल बना इनकी जितनी भी आयाची हैं मुगलों की जितनी भी हैं यह किले विले बनाए अपने ले बनाए एक मुसलिम राजा था जिसको मैं एड्मायर करता हूं विच आई थिं तो ये जो कह ल D Allah बोड़ा करतें हैं कि हम ने तुम को दिया तो मम अरे तुम जबिल बैठाव पैसे किसके तरी बताो पैसे हमारे थे मालिक हमें तुमने डेजाइन करा तुमने रह एक है तुमने होकम दिया बनाने का दॉब टीजां टहीं आ है लेकिन पैसे इंडिया कि थे, इंडियन कि थे , और जो अंगरेज़ों की समय पैसे थे , वो उसमे आपके थिूम भी शामिल थे ने बना दिया तो वो तो तो हमारी बर्दिश यूमें इसको में करने हैं जेकिन काफी हट तक आप लोगों ने रखा हुआ है मत्बर बिल्डिंस को खत्म नहीं किया हैं को उनको देमलिश नहीं किया बिल्कुल से लेकिन मेचरिश जाव एक चीज मेने बैसे देखा टुईट थी वो ख्रीज़ कि यह लुक्त का रहे थी वह और यह दर से भी हिंदूस को ले आएंगे उस कंट्री से भी ले आएंगे पाकिस्तान से भी ले सब्सक्राइब करा दिया मेरे जर्ड ऌर्चाण हो जो इस ने बात परहिए इस थारे कितने वाकियां यह बताइगा इंग इंगा जिली त्कका चांग जो पाकिस्तान की बात नहीं हो जड़े कि लिए जिए रिट दूना रहें जो जब आ जिए अर चाहिए प्नूर इंग कि पूरी जुनिया का तो है नहीं तो लोग कहते हैं तो यह तो सिर्फ तीन मॉलकों का है तो हम लोग यह कह रहे हैं कि अगर वो लोग यहां पर आते हैं और अपलाई करते हैं तो हम उनको फैसिलिटेट करेंगे भई इंडिया इस बेसिक्ली एह हिंदु कथे कि तरफ देखेगा और क्यों ना देखे उसका मुलक है उसका स्वागत है पहली चीज़ दूसरी चीज़ यह है कि देखिए हमारा इंटेंट है उनको वापिस लाना आटा को वापिस आना चाहें तो बिकॉस देख तो अपलाई खुर इट और मैं कई लोगों से जब यह ना दिमाग से पैदल लोग होते हैं अक्चुली आर्ज हुजी मैं तो इनको सीरिस्री नहीं लेता ना ट्विटर पे इनको जवाब देता हूँ यह लोग कुछ भी बोल देते हैं पता है पता नहीं कौन से स्कूल में कौन से कॉलिज में कौन सी उनिवस्टी में गये यह लोग जो यह लोग बात करते मैं एक किसी खासकी नहीं मैं सभी की बात कर रहो इनसे पूछी आपने पढ़ है है twentyAA का दॉक्ट्रोंन नहीं पड़ा हुना नरे तो क्यों फिर क्यों बोलते खियो क्यों अपने आपको जलील कर वाते उ सब के सामें सिर्फ यह बात कही है कि थोड़ा से डिसकाउंत मिल जाएगा है जो टो Is काउंट दे देंगे तीन मुलकों में क्योंकि ये तीनों मुल्क जो हैं इसलामिक रिपब्लिक्स इस अगर मुसल्मान आना चाहे वो भी आ सकता है उसको क्या साल लगेंगे तुम उसका आधा वक्त लगेगा यही तो बुला है हमारे बड़े बड़े माहंढ पुराने पराचीन मंदिर हैं मुझे तो कभी किसी ने एक रुपे नहीं दिया लेकिन इस साल में इस मुल्क में 60-65 साल हज की सब्सिडी लगी थी कि आप जाईए आपने कभी सिख को बोला आपने किसी सरदार को बोला कि तुम हरमंदर साथ चले जाओ अपने कभी किसी को नहीं दिया आपने जैन्स को नहीं आपकी 60-65 साल यहां पर हज की सब्सिडी चली वह सई थी अगर आपने हिंदूओं को डिस्काउंट दे दिया वो डिस्काउंट गलत हो गया साब उससे इस्लाम फोबिया हो गया उससे हिंदूस्तान का सेक्लर कावे खत यह तो मुनाफकत है ना इमक्रसी है यह यह बात है अर्जुची मेजर सब एक मेरे पास एक गेस्ट आए थे उनका नाम नहीं बताऊंगी लेकिन इंडियन गेस्ट है उन्होंने मुझे मतलब जैसे बात होती है हमारी शो से पहले या शो के बात तो उन्होंने कहा कि यह सब बात करते हैं जो इन्डियन पैनलिस्ट आते हैं लेकिन वो यह नि बताते कि पाकिस्दान क्यूं बना क्योंके जब मुसल्मान पाकिस्दान बने से पहले जब कोई मुसल्मान पानि मांगता था तो यह ऊपर से पाइप से ऐसे पानि देते थे जै citrus को टचशिना करे और उन तो उन्होंने कहा के जी कोई इंडियन पैनलिस्ट आपको ये बात नहीं करते वो हमेशा यही कहते हैं के नहीं जी वड़ी साजिश हो गई और यह हो गया तो इस चीज़ को आप कैसे देखने हैं जी देखिए ये सब जो भी आपके पैनलिस्टे जूट बोलते हैं वो जो भी मैं मजब नहीं पूछूँगा जो आपके किस्त हैं ठीक है क्योंकि इंडिया में कम से कम पॉलिटिकली इंकरेक्ट हो जाएगा मैं आपसे बात पूछने चाहता हूं कभी तो आप कहते हैं कि आपने 800 साल हिंदुस्तान पर राज करा 800 साल हिंदुस्तान में अक्बर याजम जिले लाही बाबर उमायू औरंजेब शाजान नूर जान फ़ला नहीं पता नहीं कितने कितने हैं तो नाम हमें गिना दिया एक लास पानी नहीं पूप है या तो राजा थे बादशा थे बई एक लास पानी नहीं पूप है यह को ही है यह तो बच्चों वाली बात है कि हम पानी ऐसे पिलाते थे वो इन नहीं बताएंगे एक बात बताईए कौन से पाकिस्तानी ने बता दिया कि ग्लास से पानी नहीं पिलाते थे जूते थे नहीं नहीं सर्व उसकी बात कर रहे थे पार्टिशन की बात कर रहे थे 1947 की बात कर रहे थे दूसरा वो इंडियन थे और वो हिंदू ही थे, वो मुसलिम नहीं थे, किसी मुसलिम की बात नहीं कर रही है मय यह नहीं कहरा है, यह आस ही यह नासूर हिंद hace ensure यह जाधा है यह जो पराइसे मिर्स है यह कुछ लिबर sözे में जाने जा सब्सक्रावधा कि ऐसा होता था यह नहीं बताएंगे, वो नहीं बताएंगे, कौन नहीं बताएगा भई? अच्छा हम लोगोंने बात छुपा ली. आप लोग बता दो पाकिस्तानी मीडिया में. मौलाना मौदूदी कौन थे? मौलाना मौदूदी ने यह बोला था, मैं आपको बताता हूं क्यों है? इसलिए नहीं कि आपको छोटा समझते हैं, यह मुसल्मानों को छोटा समझते हैं. बात यह थी कि एक जमाने में हिंदूस वर लाजली वेजिटेरियन, अभी भी हिंदुस्तान में ऐसे घर हैं जहां पे आप अंदर प्याज लेसन नहीं डाल सकते हैं, अभी भी ऐसे हिंदुस्तान में घर हैं, जहां जो नौनेच खाता हैं उसके बरतान अलग होती हैं, चा का और मेरा ठीक है, मैं हिंदू हूँ आप बुसले में, ठीक है, मैं कहता हूँ, मैं पानी पीता हूँ गलास से और मैं कहता हूँ, अर्जू जी अब आप गलास से पानी पीजे, लेकिन मैं अभी अभी सूर खाके आया हूँ, अब ज़रा पानी पीजे, अगर आप पानी प पीछों बंदा इमोशन हो रहा पीछों में आके यह हो गया जी यह हो गया इसलिए पार्टेशन हुआ क्यों कि ग्लास में या बच्छों वाली बात है इत वोड़ पॉलिटिकल फिंग स्टेज बाइद ब्रिटिश अंग्रेजों ने पार्टेशन करवाया राइट कुछ ऐसे हालात हुए यहां पर डिरेक्ट अक्शन दे जिन्ना साब ने कॉल करा ठीक है काफी लड़ाई जगड़ा हुआ इंडिया में कॉंग्रेस पार्टी अग्रीट टू पार्टेशन दे सेट कि यहां ठीक होने तो पार्टेशन हुआ मार काट हुई लोगों की दोना तरफ इमोशनल बाते हैं और डी फैक्टो यानि कि जिसको कहते हैं पोस्ट फैक्टो एक बार चीज हो गई फिर उसके जस्टिफिकेशन निकालना मैं आपके साथ बतमीजी कर दूं ठीक है अर्जु जी और फिर उसके बाद मैं कुद को जस्टिफाई करूं कि जी मैंने तो इसल कि जी मैं जी में गुसा आगिया तो मैं में मुटी कर दीकर दूं मैं मेरा बुप शेल कि जा रहे भागी सब चोड़े हम लुजिंग पर जाएं जबर्दस्टर अर्जुजी बहुत जबर्दस्थ है कुछ उर्दू की किताब है मुझा आती नी उर्दू पढ़ने हा इन इ अगर यह शायरी है उना फैज एक अपर आप फैज की बुक है और साथ मेरे फादर की पिक्चर है एक फैज अमध फैज के साथ क्योंकि आप प्षाइश वगरा से भी थोड़ा शॉक है किस ये मैंने कह बता हूं लिए बिलकुल बिलकुल और आप इलाबाद से तालुग टालूग रखती हैं जी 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 ऻ्लोबाद तो देली क्यों के क्यों बिलकुल आपके फादर की में ख़ोगोरह बेरी गुडु recall और ने तेजी साथ रखती हूं फेस् more जार तेंट्ग trials बिलकुल और मेरी अर्जु जी उन्याना हम नहीं है वो अग्षिली पुराना नाम है इलाबाद नाम अगर मैंने तॉप सुनाइ ना अग्षिनल नाम क्या था कि दिली का भी नाम इंदरप्रस्त है और जो इस एरिया को दिली के एरिया नॉट स्पेसिफिकली जिसकों दिली कहते हैं बट इन अराउंड डेली यह सब जो शेहर हैं यह बहुत पहले इंदरप्रस का जिकर महभारत में भी है और अगर आप इलाबाद देखें वो भी बहुत प्राचीन शेहर है आज का नहीं बना इलाबाद कई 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 मतलब हजारों साल पुराना है और वहां पर पहले छोटा हुआ करता था तो बहुत बड़ा हो गया लाबाद का उरिजनल नाम पांड नॉन्होंने बोला कि उन्होंने बोला मोगल बच्छाओं नोब लिए नोगाँ बस दबढरे वही नाम लेकर आ गए बिलकुल सभाने घी तो मेरे ख्याल है कि इस तरह से पार्टी वगेरा की पर्मिशन नहीं होगी करोना अभी भी काफी हद तक है यह कोई पार्टी कर रहे हैं हिंदुस्तानियों ने पार्टी के लिए इस तफ पर्मिशन नहीं मांगी वो खुदी जुगाड वगाड कर लेंगे सब लोग अपना पर ठीक है लोग बाहर ना जाएं घरवालों के साथ मनाएं अच्छा है सेफ रहें फोटा भी वबा चल रही है करोना की यह ठीक ठाक हो जाए फिर अगले साल मना लेंगे क्या देख कर लेंग बिल्कुल ठीक थीक सब्सक्राइब करता हूं कि वीडियो को अपने अंतक देखा होगा और यह वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी और आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा तो ऐसी इंट्रस्टिंग और इंफोमेटिव वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े और च यह वीडियो आपको कैसी लगी अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रू बताएं तो अगली वीडियो तक आप अपना ख्यार रखिए जल्द मिलेंगे जय हिंद जय भारत